सो, दोस्तों क्या आप मुझे देख पा रहे हो, सुन पा रहे हो? जल्दी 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 मुझे बताइए ताकि भाई आज के इस बेहतरीन सेशन की हम शुरुआत कर सके। आज के इस बेहतरीन सेशन की हम शुरुआत कर सके, है ना? ओके चलो बेटा शुरुआत करते हैं आज का। भाई आज के हैं, हैं टॉप परफॉर्मर आपके सामने, राइट? खुमोद, श्राव्या, अर्पण, रेखा, प्रियंका, मधुमिता, सौम्या, Suman and Sargam. So congratulation to all of you, बेहतरीन ट्राई। ओके चलो ऐसे ही बेटा ट्राई करते रहो यार, and definitely one by one हम स्टेप बाय स्टेप इंप्रूव करेंगे, फोड़ देंगे, राइट? ओके चलो यहाँ तक क्लियर है बेटा। अब मुझे बताओ कि यार आप मुझे देख पा रहे हो, अगर हो गए, सुन पा रहे हो, अगर हो गए तो भाई सेशन की शुरुआत कर सकते हैं। एक मुझे जल्दी से थम्स अप दे दीजिए, है ना? यस जल्दी बताओ बेटा, एक थम्स अप दे दो मुझे if everything is fine with the audio and video, right? चलो बेटा एक थम्स अप, यस राइट, शुरुआत कर रहे हैं सेशन की। ओके नेक्स्ट टेस्ट आपकी रहेगी वेंसडे को। ओके राइट, तो भाई साहब यस, तो पहला ही MCQ था, in mung bean the resistance to yellow mosaic virus and powdery mildew were introduced by. Yes आपको पता है हमने इसकी ट्रिक देखी थी। ट्रिक ये थी कि भाई मूंग बीन का एम, एम आपको बताता है, यस मूंग बीन का एम आपको बताता है कि उसको म्यूटेशन के थ्रू डेवलप किया गया है। ओके बेटा, ओके तो इसका आंसर आ जाता है म्यूटेशन, दैट इज वन। अब यहाँ पे देखो आगे बढ़ने से पहले यहाँ पे देखो बेटा टेस्ट के रिगार्डिंग एक चीज आपके साथ शेयर की थी, एक बताई थी कि जब आप टेस्ट के लिए अपीयर होते हो और आप यहाँ पे ईमेल आईडी एंटर करते हो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगर आप स्क्रीनशॉट नहीं लेते हो तो हम आपके ईमेल आईडी को ट्रेस नहीं कर पाते हैं। अब जैसे ये बताया तो जिन बच्चों को स्कोर कार्ड नहीं मिला वो अभी कोई भी ईमेल डाल के उसका स्क्रीनशॉट लेके भेज रहे हैं। अरे भाई जो टेस्ट जब आप दे रहे थे तब आपने वहां पे ईमेल आईडी जो डाला था ना बेटा, तब वहां पे स्क्रीनशॉट लेना था, अब स्क्रीनशॉट नहीं लेना है। ओके तो अगर ये नहीं है, आज की जो टेस्ट है मुझे लगता है, आ, मुझे बताया 2642 बच्चों ने दी है। ओके मतलब 2600 लगभग। तो यार इतने, इतने सारे बच्चों में हम आपका स्कोर कार्ड कैसे ढूंढेंगे? अगर आपके पास स्क्रीनशॉट नहीं है तो इट इज नॉट पॉसिबल कि आपका स्कोर कार्ड ढूंढा जा सके। ओके बेटा चल बढ़ते हैं आगे। Homozygous pure lines in cattle can be obtained by, homozygous की अगर हम बात करें तो हमें प्योर लाइन अगर ऑब्टेन करनी है तो हम प्लांट्स में करते हैं सेल्फ पॉलिनेशन। यहाँ पे बात हो रही है कैटल की, कैटल में हम क्या करेंगे, mating of related individual of same breed, in breeding करेंगे ताकि हमें मिल जाए, यहाँ पे हमें यहाँ पे मिल जाए प्योर लाइन। सही है बेटा, ओके चलो भागते अभी। The technique of micro, micro propagation is, technique of micro propagation की टेक्निक पूछी जा रही है, राइट। प्रोपोगेट करना है हमें, तो that is technique is called somatic embryogenesis, right. ये तो नहीं है बेटा, प्रोटोप्लास्ट फ्यूजन पोमैटो में हमने पढ़ा था, ये सब नहीं है, सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन ये सब इसके नहीं है। Okay, A species whose distribution is restricted to a small geographic area because of the presence of competitive superior species is found to expand its distributional range dramatically when competing the species is experimentally removed. अच्छा, मतलब क्या था भाई, एक सुपीरियर स्पीसीज को आपने रिमूव कर दिया, अब जो इंफीरियर स्पीसीज थी, मतलब जो दब के रह रही थी, जो डर के रह रही थी, जिसको डर था उस सुपीरियर स्पीसीज से मार-, मारे जाने का, अब वो सुपीरियर स्पीसीज आपने निकाल दी, तो अब होगा कॉम्पिटिटिव रिलीज, अब होगा कॉम्पिटिटिव रिलीज। सही है बेटा, very good. Okay, question number 5, to get pollinated by a bee the Mediterranean orchidophora employs. हाँ, ऑर्किड ऑफरी क्या करता है, वो चाहता है कि बी उसके पास आए और भाई पॉलिनेशन करे, तो उसके जो फ्लावर्स है वो ऐसे बनाए उसने बी के जैसे, तो ये जो बी आता है उसको लगता है कि वो, उसको लगता है कि भाई ये अपना पार्टनर है, है ना, तो पार्टनर समझ के वहां पे कॉपुलेशन करने के लिए आ जाता है। That is called a pseudo copulation and this is the phenomena is called as sexual deceit. Okay, orchid ऑफरे की तरफ से दिस इज सेक्सुअल डिसीट बेटा। ओके बेटा, क्या हुआ, मुझे आपके मैसेजेस क्यों नहीं दिख रहे हैं? ओके राइट, सही है। Okay, now very small animals are rarely found in a polar region mainly because, ऐसा क्यों होता है कि स्मॉलर एनिमल्स जो है हमें ये यहाँ पे हमें नहीं दिखाई देते, ऐसा क्यों हो रहा है बेटा? Very small animals are rarely found, rarely found, हमें स्मॉल एनिमल्स कम दिखते हैं, ऐसा क्यों? हाँ, smaller animals have a more surface area relative to their volume. बेटा एक्चुअली इसका हमने देखा था, ये बात होती है एरिया टू वॉल्यूम रेशियो की, तो यहाँ पे स्मॉलर एनिमल के पास मोर सरफेस एरिया है relative to their volume, surface area ज्यादा मतलब हीट एक्सचेंज ज्यादा होगा, लॉस हो जाएगा हीट का, और इसलिए हमें ये रेयरली फाउंड होते हैं, मतलब मिलते नहीं है। सही है बेटा, okay very good. Question number 7, when the population density reaches the carrying capacity, इस टाइप के MCQ इसके पहले भी हमने पढ़ा था। Okay, when the population density reaches the carrying capacity the logistic curve it is called as what?
हाँ, तो लॉजिस्टिक इसके हम कहते हैं असिम्प्टोट, है ना, असिम्प्टोट, राइट। मतलब जो एक बार आपकी कैरिंग कैपेसिटी रीच हो गई, एक बार ज्योग्राफिकल एरिया आपके फूड रिसोर्सेज लिमिटेड हो गए, उसके बाद भाई यहाँ पे और इंप्रूवमेंट नहीं दिखाई देगा, that is called as asymptote. सही है, okay. Gases found in biogas, hmm, ये बताइए जरा, गैसेस फाउंड इन बायोगैस, ये बताइए जरा इसका क्या आंसर है। Yes, gases found in biogas, ये तो हमें पता है भाई, कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन भी पता है। जाहिर सी बात है साइनाइड क्यों रहेगा यार बायोगैस की अगर हम बात करें तो, हाइड्रोजन सल्फाइड रहेगा, दैट इज 3, सही है, 3 आएगा बेटा, हाइड्रोजन साइनाइड नहीं, हाइड्रोजन सल्फाइड, सप्लाइड नहीं, अरे सल्फाइड चाहिए था यहाँ पे, अरे स्पेलिंग मिस्टेक हुआ था क्या, सल्फाइड, ओके टेस्ट में नहीं है यहाँ पे। Question number 9, which of the following organism will be the first to colonize a bare rock? Bare rock को बेयर मतलब हम यहाँ पे सक्सेशन की बात कर रहे हैं, ओके, हम यहाँ पे बात कर रहे हैं सक्सेशन की। Which of the following organism will be the first to colonize a bare rock? ये प्राइमरी सक्सेशन है कि सेकेंडरी सक्सेशन है बेटा? बेयर रॉक को यहाँ पे एक तरीके से इन्वेजिनेट करने की बात हो रही है, तो this is the primary succession और सेकेंडरी सक्सेशन। यहाँ पे जो बेयर रॉक है यहाँ पे सबसे ज्यादा सबसे पहले आ जाते हैं लाइकेंस, एसिड सिक्रेट करेंगे, जो रॉक है उससे सॉइल बनेगी, धीरे धीरे बाकी स्पेसीज ग्रो होना शुरू होगी। यस, प्राइमरी सक्सेशन बेटा, you are right. Question number 10, which of the following pyramids can never be inverted in natural ecosystem? Ecosystem के फंक्शनल यूनिट है भाई प्रोडक्शन है ना, डिकम्पोजिशन, इकोलॉजिकल पिरामिड, राइट। ये कहां पे है? Pyramid can never be inverted in case of pyramid of energy. भाई एनर्जी एक जनरेशन से, मतलब एक ट्रॉपिक लेवल से दूसरे ट्रॉपिक लेवल पे कैसे जाएगी अगर वो इन्वर्टेड पिरामिड है तो? सो पिरामिड हमेशा अपराइट रहेगा as far as this pyramid of energy is concern. सही है, very good. Which of the following commits industrialised nations to reduce green house gas emission? ये बहुत बार पूछे जा, पूछा जाने वाला सवाल है। अगर ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस की बात करें तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल आंसर आता है। यहाँ पे बात हो रही है ग्रीन हाउस गैसेस को हमें कम करना है, that is Kyoto protocol, that is Kyoto protocol. Very good बेटा। Now eventually the only solution for the treatment of e waste, right, मतलब जो आपके मोबाइल्स वगैरह होते हैं उसको भाई अल्टीमेटली क्या करना चाहिए, the only solution for the treatment of e waste provided is carried out in an environment friendly manner is, उसको क्या करना चाहिए हमें? ये बेटा ये MCQ इसके पहले पूछा नहीं गया है, तो इस टाइप के MCQ आने की संभावना है। Simple MCQ that is recycling हमें करना पड़ेगा। इसका क्या करना पड़ेगा, हमें रिसाइकलिंग करना पड़ेगा। सही है, very good. Which of the following active gases contribute to least to the global warming? अच्छा, ग्लोबल वार्मिंग में सबसे कम कौन कंट्रीब्यूट कर रहा है? सबसे ज्यादा तो CO2 कर रहा है। अपनी न्यूज रिपोर्ट में भी आपने पढ़ा था ग्रीन हाउस के ग्रीन हाउस गैसेस की मुखिया CO2 ने धमकी दी है। मुखिया मतलब CO2 सबसे ज्यादा था, सबसे कम है यहाँ पे N2O। सही है बेटा, सबसे कम है यहाँ पे N2O। Very good, right. Question number 14, what is not true for generalised mollusc? बेटा ये कुछ बच्चों का गलत हुआ, ऐसा क्यों?
ये कुछ बच्चों का गलत हुआ है, ऐसा क्यों? Which of the following is not true for generalise mollusc, ऐसा क्यों भाई साहब? Which of the following is not true for generalise mollusc? अगर हम बात करें body segment into head, viscera, segmented body, this is a feature of arthropod, not the mollusca. सही है बेटा। नेफ्रिडिया का पार्ट होता है मेटानेफ्रिडिया जो मोलुस्का में हमें मिलता है। रास्पिंग ऑर्गन तो मिलता ही है, हमने कहा था मोलुस्का के माउथ में रडुला होता है, तो ये तो बात है। मेंटल कैविटी विद गिल्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है जिसके ऊपर MCQ पूछा जाता है, तो इसका आंसर आ जाता है 1। सही है बेटा, ओके ओके, बढ़ते आगे। Which of the following is not seen in hemichordate, which of the following is not seen in hemichordate में प्रोबोसिस ग्लैंड तो होती है, राइट। स्टोमोकॉर्ड होता है, ट्रिपलेट बॉडी ऑर्गेनाइज होते हैं, रूडिमेंट्री नोटोकॉर्ड नहीं होता, राइट। नोटोकॉर्ड अगर होता तो हम कॉर्डेट्स में डालते, तो ये नहीं है बेटा, रूडिमेंट्री नोटोकॉर्ड नहीं होता। Question number 16, homeothermy is exhibited by, ये हमेशा याद रखना, इसके, इसके रिगार्डिंग दो जगह पे रेफरेंस आता है एनिमल किंगडम में और आपका ऑर्गेनिज्म ऑफ पॉपुलेशन में भी, राइट। तो यहाँ पे homeothermy is exhibited by birds and mammals, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, मतलब एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंगली इनके बॉडी का टेम्परेचर चेंज नहीं होता है, ये अपने बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन कर पाते। सही है बेटा, ओके, बढ़ते हैं आगे। Which of the following feature is not present in the phylum Arthropoda? Arthropoda का फीचर्स कौन सा नहीं है यहाँ पे? आर्थ्रोपोडा का फीचर मेटामेरिक सेगमेंटेशन बिल्कुल सही बात है, आर्थ्रोपोडा में होता है, कॉर्डेट्स में होता है, जॉइंटेड अपेंडेज, काइटिनस एक्सोस्केलेटन, ये सभी फीचर्स है। Parapodia is not the feature. Parapodia मुझे कहां पे मिलेगा, किसी को पता होगा तो कमेंट सेक्शन में बताए जरा। This is not the feature of this particular phylum Arthropoda. Parapodia किसका फीचर है बताइए जरा। Question number 18, when the cofactor is removed from the enzyme the catalytic activity, right. ये रहा एंजाइम है ना, इस एंजाइम के साथ जुड़ा रहता है इस तरीके से कोफैक्टर, जिसके बाद ही यहाँ पे सबस्ट्रेट आके ऐसे फिक्स हो पाता है। अगर आपने यहाँ पे कोफैक्टर हटा दिया तो ये सबस्ट्रेट यहाँ पे अटैच ही नहीं हो पाएगा, एंजाइमेटिक एक्टिविटी, यस बेटा एनिलिड्स यू आर राइट, यहाँ पे एंजाइमेटिक एक्टिविटी जो है यहाँ पे लॉस हो जाएगी, सही है, वेरी गुड। तो enzymatic activity is loss, very good. The chitinous exoskeleton of arthropod form by the polymerization of, yes, chitinous exoskeleton की अगर हम बात करें तो आपको पता है आर्थ्रोपोड का एक्सोस्केलेटन है, ये बना है नैग से, एन एसिटिल ग्लूकोजामाइन से, एन एसिटिल ग्लूकोजामाइन से, सही है बेटा, ओके वेरी गुड। बढ़ते आगे। The substrate has to go through a much higher energy state और ट्रांजिशन स्टेट इन केस ऑफ, अगर सबस्ट्रेट से अगर आप प्रोडक्ट, प्रोडक्ट बनाना चाहते हो है ना, तो इंटरमीडिएट स्टेट बनेगी, वो बनाने के लिए आपको सबस्ट्रेट को एनर्जी लगानी ही पड़ेगी, चाहे वो एंडोथर्मिक रिएक्शन हो या वो एक्सोथर्मिक रिएक्शन हो। So it is true for both exothermic and endothermic reaction, सही है बेटा, okay. Which of the following helps in the regulation of respiratory rhythm? Respiratory rhythm centre है अपना मेडुला, मेडुला को हेल्प करता है पॉन्स, हमारे peripheral chemoreceptor, aortic arch and carotid artery, respiratory rhythm centre, सभी के सभी हेल्प करते हैं रेस्पिरेटरी रिदम को मेंटेन करने के लिए। तो आंसर आ जाता है ऑल ऑफ द अबव, सही है बेटा।
Okay right. Question number 22, carbonic anhydrase is present in, इसमें कुछ बच्चों का थोड़ा कंफ्यूजन था बेटा, यहाँ पे ध्यान से देखो, कार्बोनिक अनहाइड्रेज हमें आरबीसी और प्लाज्मा दोनों में मिलता है, ज्यादा क्वांटिटी में हमें आरबीसी में मिलता है। ये लाइन है बॉडी फ्लूइड्स नहीं, breathing and exchange of gases में, ध्यान से पढ़ना। वहां पे दिया है ट्रांसपोर्ट ऑफ CO2 में, वहां पे एक पैराग्राफ में, वहां पे लाइन है, it is found in RBC and plasma, सही है। Question number 23, what keeps the lungs inflated even during expiration, बहुत इंपॉर्टेंट MCQ, बार बार पूछा जाने वाला MCQ, हायर एग्जामिनेशन में भी पूछा जाने वाला MCQ, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है भाई। लंग्स को इन्फ्लेटेड रखता है ड्यूरिंग एक्सपिरेशन, ऐसा नहीं होता कि आपने सांस छोड़ दी और लंग कोलैप्स हो गया। कोलैप्स होना मतलब कि एक बलून लो, उसमें से हवा निकाल दो, हम कहेंगे बलून कोलैप्स हो गया। यहां से या लंग में भी तो हम हवा बाहर निकाल रहे हैं, एयर को बाहर निकाल रहे हैं, लेकिन लंग कोलैप्स नहीं हो रहा है because of the surface tension from pleural fluid and negative pressure in the pleural cavity. Negative pressure को हम यहाँ पे क्रिएट करते हैं, सही है, बाय इंक्रीजिंग द वॉल्यूम। तो surface tension from the pleural fluid and negative pressure in the pleural cavity, because of this lungs collapse नहीं होते हैं। क्वेश्चन नंबर 24, वैसा रेक्टी कॉर्टिकल नेफ्रॉन की बात कर रहे हैं। कॉर्टिकल नेफ्रॉन की अगर हम बात करें तो मुझे वैसा रेक्टी दिखाई देते हैं मेडुलरी नेफ्रॉन में। मेडुलरी नेफ्रॉन वो होता है जिसके लूप ऑफ हेनले ऐसे डीप डाउन करता है मेडुला में। कॉर्टिकल नेफ्रॉन के पास लूप ऑफ हेनले भी शॉर्ट रहता है, वो उसमें वैसा रेक्टी बहुत कम या एब्सेंट होता है। सही है बेटा, बढ़ते आगे, the normal value of glomerular filtration rate, ये बताइए जरा, ये वैल्यू पता होना जरूरी है, ये भी इंपॉर्टेंट MCQ, वैल्यू बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसको एसेस करके ही अलग-अलग डिसीजेस को डायग्नोज किया जाता है, इसके अकॉर्डिंगली आगे की ट्रीटमेंट डिसाइड की जाती है। ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट ये इसका स्कोर कार्ड है बेटा, ओके, एक किडनी का एक तरीके से मान लो स्कोर कार्ड है कि भाई तुम्हारा स्कोर क्या है, वो चाहिए हमें 125 ml पर मिनट, सही है, ये सही है तो भाई सही काम कर रही है किडनी, है ना। ओके वेरी गुड, बढ़ते आगे, which of the following structure और region is incorrectly paired with its function? Medulla oblongata controls the respiration, cardiovascular reflex, बहुत सही, ये तो सही है बेटा। Limbic system consists of fiber tract that interconnect the different region of the brain and controls the movement. Movement की अगर हम बात करें, यहाँ पे क्या होना चाहिए था मुझे पता, this is the wrong statement. Limbic system की जगह क्या होना चाहिए, consist of fiber tract that interconnect different region of the brain and controls the movement. यहाँ पे मुझे क्या लिखना पड़ेगा तो ये सेंटेंस सही हो जाएगा। हाइपोथैलेमस भाई टेम्परेचर, हंगर, थर्स्ट को कंट्रोल करता है, बिल्कुल सही है। Corpus callosum left and right hemisphere को कंट्रोल करता है। मुझे यहाँ पे क्या लिखना चाहिए कि ये सेंटेंस करेक्ट हो जाए लिम्बिक सिस्टम की जगह। भाई अगर मुझे यहाँ पे लिखना चाहिए कोई अगर मूवमेंट को कंट्रोल कर रहा है, बेसिकली बैलेंसिंग को अगर कोई कंट्रोल कर रहा है तो दैट इज अ सेरेबेलम, सही है। मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी, सेरेबेलम मतलब जिसके पास तो सेरेबेलम है वो बेली डांस कर सकता है, वो बेली डांस कर सकता है। बेली डांस करने के लिए आपको कोऑर्डिनेशन चाहिए, है ना। तो सेरेबेलम मतलब क्या कि जो बेली डांस करेगा उसके पास सेरेबेलम होना जरूरी है, सही है। तो इसका आंसर आ जाता है limbic system. Which of the following receptor specifically responsible for maintenance of balance of body and posture. ये यहां से आने वाले MCQ बच्चों के गलत होते हैं। इंटरनल ईयर को ध्यान से पढ़ना बेटा, पावर नोट्स में बहुत अच्छे से दिया। ओके, तो ये है क्रिस्टा एम्पुलरिस एंड मैक्यूला, सही है। क्रिस्टा एम्पुलरिस और मैक्यूला ये रिसेप्टर्स हैं जो आपको दिखाई देते हैं इंटरनल ईयर में, जो कि यहाँ पे बैलेंसिंग को कंट्रोल करते हैं, सही है बेटा। इंटरकनेक्ट मतलब भाई कनेक्ट करना, एक दूसरे के साथ जोड़ना, सही है। Question number 20, which of the following statement is not correct? An action potential in an axon does not move backward because of the segment behind it is in a refractory phase. हम्म, ये बहुत सही सेंटेंस है बेटा, हाँ ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, इसके ऊपर दो बार MCQ आ चुका है। मतलब क्या है यहाँ पे हो रही है बात कि भाई ए से बी में जा रहा है सिग्नल, तो ऐसा क्यों हो रहा है, ए से बी में जा रहा है तो बी से ए में रिटर्न क्यों नहीं आता? Because the segment behind the B it is in refractory phase. बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, दो बार MCQ आ चुका है ऑल इंडिया पीएमटी में। ओके, तो be careful about this. Depolarization of hair cell of a cochlea results in the opening of mechanically gated potassium ion channel. Rods are very sensitive and contribute to daylight vision. नहीं भाई, रॉड तो मुझे नाइट में दिखाता है। रॉड का हम ऐसे ध्यान रखेंगे जैसे टॉर्च का रॉड हो गया ना, तो टॉर्च आपको नाइट में देखने में हेल्प करता है, तो रॉड्स भी आपको नाइट में देखने में हेल्प करते हैं। ध्यान से सुनो, मैंने आपको ट्रिक बताई थी, cones for colour, C for cone, C for colour, और रॉड्स फॉर नाइट विजन, सही है बेटा। तो ये आ जाता है इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा है तो आ जाता है सी, सही है, very good. Question number 29, the main function of mammalian corpus luteum is to produce. Yes, ये बताइए जरा भाई, main function of a mammalian corpus luteum, corpus luteum का फंक्शन क्या है बेटा, ये बताइए जरा। कॉर्पस ल्यूटियम का फंक्शन क्या है भाई? अगर कॉर्पस ल्यूटियम बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन कर, कर रहा है, अगर ये नहीं है तो प्रेगनेंसी कंटिन्यू नहीं हो पाएगी, कंटिन्यू नहीं हो पाएगी, ये बताइए जरा। The main function of mammalian corpus luteum is, सही है, दैट इज प्रोजेस्टेरोन, सही है बेटा। Okay, very good. Which of the following cells during gametogenesis is normally diploid? Diploid कौन होता है? आपके जर्म सेल्स, आपके स्पर्मेटोगोनिया में ये डिप्लॉइड होते हैं, सही है। ओके, दैट इज स्पर्मेटोगोनिया, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट MCQ है। In human females meiosis 2 is not completed, ये भाई गलत नहीं होना चाहिए। Meiosis 2 is not completed until, कहां पे मियोसिस कंप्लीट कब होगा? जब फर्टिलाइजेशन हो जाएगा तब ये मियोसिस 2 कंप्लीट हो जाएगा, सही है बेटा।
मियोसिस वन कौन से फॉलिकल में कंप्लीट होता है, किसी को अगर पता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। Which of the following layer in an antral follicle is acellular? भाई ये जो अब किसी को लगा होगा कि ये तो out of the syllabus MCQ है, पिछले बार NEET 2021 में यही सेम MCQ आया था बेटा। ओके, तो घूम फिर के ये MCQ आने वाले हैं, ध्यान से सुनो। ये जो लेवल आपके लिए है इसको हम और धीरे धीरे इंक्रीज करते हुए जाएंगे, लेकिन बेटा एनसीईआरटी के अराउंड ही पेपर बनता है तो ये इसी टाइप के MCQ आपको मिल जाएंगे। हो सकता है कि यही MCQ आपको किसी ऑप्शन में पूछा जाए, सही है। तो ये जो यहाँ पे ओहम होता है इसके अराउंड जोना पेलुसिडा एक असेल्यूलर लेयर होती है, ये इंश्योर करती है कि भाई मल्टीपल स्पर्म ओहम को फर्टिलाइज ना करे, सही है। So it is a zona pellucida. Very good, बढ़ते आगे। Homologous organs are those that show similarity in, homologous organs are those organs which shows similarity in. इसके बारे में हमने ट्रिक अभी पढ़ी थी बेटा, यहाँ पे ट्रिक देखो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखना। होमोलोगस ऑर्गन और एनालोगस ऑर्गन में आप कभी कंफ्यूज नहीं होगे अगर आपको ये पता है तो। हम कहेंगे homologous is hard, homologous is hard. Homologous organ मतलब एनाटॉमी सेम है ना, अडेप्टिव रेडिएशन और ancestor is common and divergent evolution, ये सभी होमोलोगस ऑर्गन से रिलेटेड फीचर्स है। Be careful, homologous is hard, feel करके देखो होमोलोगस बहुत हार्ड है। And analogous is fancy, funky हम कहेंगे। एनालोगस इज फैंसी मतलब फंकी हम कहेंगे। एनालोगस मतलब क्या, function is same, convergent evolution. अगर आपको ये पता है तो कभी आपका कोई MCQ इस पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड गलत नहीं होगा। होमोलोगस इज हार्ड, होमोलोगस मतलब anatomy same, adaptive radiation and ancestor is common, D is for divergent evolution. तो यहाँ पे होमोलोगस मतलब क्या, यहाँ पे जो ओरिजिन है बेटा it is common, origin is common, सही है, ancestor is common, origin is common. Yes बेटा you are right, zona pellucida tertiary follicle, आ, ये मियोसिस वन टर्शियरी फॉलिकल में कंप्लीट होता है, you are right. Question number 34, a gene whose expression helps to identify the transformed cell is known as. ये बहुत बार पूछा, मतलब सिंपल सा MCQ था, है ना। That is a, it is a selectable marker, ये आपको हेल्प करता है भाई ट्रांसफॉर्म सेल को आइडेंटिफाई करने के लिए। Question number 35, what is the criteria for DNA fragment movement on agar gel during gel electrophoresis? पिछले साल भी इसके ऊपर MCQ आया था, Biotechnology के ऊपर बार बार इसी पर्टिकुलर अगारोज जेल से बार बार MCQ पूछे जा रहे हैं, है ना। तो अगारोज जेल में आपको पता है कि भाई जो स्मॉल फ्रेगमेंट रहता है बहुत दूर तक चला जाता है, जो लास्ट फ्रेगमेंट है वो पीछे रहता है जेल पे, सही बेटा, okay very good. The process of separation and purification of express protein before marketing it is called as what? ये टॉपिक अंत में आने वाला टॉपिक है Biotechnology में, लेकिन उसको छोड़ना नहीं है भाई। एक बार आपने प्रोटीन बना दिया, क्या आप डायरेक्टली उसको बाहर निकाल के यूज करना शुरू कर दोगे? नहीं, आपको करनी पड़ेगी यहाँ पे डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग, राइट। उसको प्यूरिफाई करना पड़ेगा, मार्केट के कुछ वहां पे टेस्टिंग करना पड़ेगा, सब कुछ चीजें करनी पड़ेगी, कॉल्ड एज डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग, सही बेटा।
Very good. Restriction enzyme are synthesized by, ये बहुत अच्छा सवाल है। रिस्ट्रिक्शन एंजाइम बेटा ध्यान से सुनो, रिस्ट्रिक्शन एंजाइम ऐसे प्रोकैरियोट्स में दिखाई देते हैं जो कि पैलिंड्रोम सीक्वेंस में कट लगाते हैं, लेकिन बैक्टीरिया का रिस्ट्रिक्शन एंजाइम खुद ही बैक्टीरिया के डीएनए में कट नहीं लगाता। किसी को पता है क्यों, क्यों नहीं लगाता? पता अगर होगा तो मुझे बताना। सो इस पर्टिकुलर MCQ का आंसर आ जाता है restriction enzyme are synthesized by bacteria only, सही है। The technique not use for transformation of plant cell in a recombinant procedure, इसके बारे में हमने ट्रिक अभी देखी थी कि भाई इंजेक्शन अगर लगाना है तो हम एनिमल को लगाएंगे, प्लांट को इंजेक्शन थोड़ी ना लगाते हैं। तो यहाँ पे एक्सेप्ट पूछा है, दैट इज माइक्रो इंजेक्शन, सही सही है बेटा। यस बेटा, मिथाइलेज की वजह से रिस्ट्रिक्शन एंजाइम जो रहता है बैक्टीरिया का वो खुद ही खुद को डाइजेस्ट नहीं करता है, खुद के डीएनए को डाइजेस्ट नहीं करता है। Very good. Which of the following restriction site is located within the tetracycline resistance gene के अराउंड कौन लोकेटेड है यहाँ पे? Yes, it is B A M H one, right? B A M H one ये यहाँ पे लोकेटेड है। वेरी गुड बेटा। The body cells in a cockroach discharge their nitrogen waste in a hemolymph mainly in the form of, yes, mainly in the form of potassium urate. ये है यूरिक एसिड को सिक्रेट करने वाले, यूरिक एसिड को यूरिकोटेलिक। सही है बेटा, सही है बेटा, वेरी गुड। बढ़ते हैं आगे। The most abundant and widely, the most abundant and widely distributed tissue in the bodies of a complex animal, सबसे ज्यादा अबंडेंट कौन है? Yes, it is a connective tissue. सही है बेटा, it is a connective tissue. Okay, very good. बढ़ते हैं आगे। The enzyme that is not present in a succus entericus. Succus entericus मतलब क्या? सकस एंटेरिकस मतलब क्या? किसको पता है? What is succus entericus? Yes, come on, जय हो, बोलिए जल्दी जल्दी। सकस एंटेरिकस मतलब इंटेस्टिनल जूस। इंटेस्टिनल जूस में मुझे न्यूक्लिएज नहीं दिखाई देता है। न्यूक्लियस के दो टाइप है, एंडोन्यूक्लियस, एक्सोन्यूक्लियस, ये यहाँ पे मुझे नहीं दिखाई देता है। Which of the following guards the opening of hepatopancreatic duct into the duodenum? Duodenum में जो ओपनिंग है हेपेटोपैनक्रियाटिक डक्ट की, उसको कौन गार्ड कर रहा है, है ना? वो उसको कौन गार्ड कर, गार्ड कर रहा है? उस स्फिंक्टर का नाम क्या है बेटा? उस स्फिंक्टर का नाम क्या है? It is a sphincter of Oddi. It is a sphincter of Oddi. सही है बेटा, very good. It is a sphincter of Oddi. Very very good. ये इंपॉर्टेंट MCQ है, ये पता चाहिए, स्फिंक्टर ऑफ ओडाई है ना। Okay, in open circulatory system the blood is pump through. Open circulatory system की बात हो रही है, ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम मुझे ऑर्थोपोडा में दिखाई देती है, ब-, बहुत ज्यादा ऑर्गेनिज्म में भी दिखाई देती है, जहां पे क्या होता है लार्ज वेसल से आने वाला ब्लड साइनसेस में, दैट इज बॉडी कैविटी में भेज दिया जाता है। हम कहते हैं कि भाई ऑर्गन ब्लड में नहा रहे हैं। Okay, that is large vessels into the sinus. इसके बारे में मैंने डायग्राम भी निकाली थी। ये रहा हार्ट, ऐसे ट्यूबुलर हार्ट रहता है, यहां से निकलने वाला ब्लड, यहां से निकलने वाला ब्लड ऐसे बॉडी कैविटी में डाल दिया जाता है, ऐसे ऐसे ऐसे, ऐसे, फिर ये ब्लड ऐसे ऐसे ऐसे, ऐसे फिर से हार्ट में चला जाएगा। सही, that is called as open circulatory system. The thread like tendons of papillary muscle inserted upon the flaps of the tricuspid and bicuspid valve are. Basically बात हो रही है कि भाई ये जो वॉल है, ये जो वॉल है, वॉल, ये हार्ट के वॉल के साथ किस तरीके से जुड़े हुए होते हैं। It is through the structure called as chordae tendinae. It is called as chordae tendinae. बहुत सही, सही है बेटा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत बार ये रप्चर भी हो जाते हैं। The opening between the right atrium and right ventricle, right side की बात हो रही है यार, है ना। राइट साइड की अगर बात होगी तो बात होगी ट्राइकस्पिड वॉल की, राइट साइड की अगर बात होगी तो बात होगी ट्राइकस्पिड वॉल की। सही है बेटा, okay, very good. An acromion process is characteristically found in acromion process. Acromion process मुझे कहां पे दिखाई देता है? पेक्टोरल गर्डल की पेल्विक गर्डल? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। एक्रोमियन प्रोसेस ये हमें कहां पे दिखाई देते हैं? Pectoral girdle. ओके, दो प्रोसेस होती है। एक्रोमियन प्रोसेस आपकी सिलेबस में नहीं, उसको याद रखना है। Acromion process, okay, pectoral girdle, very very good, very. आगे बढ़ते हैं। टिपिकल रिब्स, रिब्स भाई कैसे होते हैं? मतलब ये रहा आपका स्टर्नम ऐसे, है ना, रिब्स ऐसे पीछे जाती है, रिब्स ऐसे पीछे जाती है बेटा, ओके, और ऐसे यहाँ पे वो वर्टिब्रा के साथ अटैच है पीछे के साइड में, ओके, तो वर्टिब्रा के साथ दो जगह पे वो अटैच होती है, इसलिए हम कहते हैं this ribs are dicephalic ribs. Cephalus मतलब हेड, दो हेड है उसके। हम ऐसी बात करें कि ये हेड और ये पीछे वाला हेड पीछे वाले वर्टिब्रा से देखो अटैच है, okay, that is called as dicephalic. सही है बेटा, very good. Sella turcica is found in, sella turcica क्या होता है भाई? ऐसा एक डिप्रेशन रहता है, जिस डिप्रेशन में पिट्यूटरी ग्लैंड लोकेटेड होती है, ऐसे पिट्यूटरी ग्लैंड लोकेटेड होगी यहाँ पे, तो ये जो डिप्रेशन है स्पिनोइड बोन का, ओके, उसे कहते हैं सिला टर्सिका। सिला टर्सिका का मतलब होता है जैसे भाई आप हॉर्स के ऊपर बैठते हो तो आपके पास पैर आप उसमें रखते हो ना बैठते वक्त, तो ऐसा स्ट्रक्चर वो रहता है जिसमें हम रखते हैं। सही है बेटा, बढ़ते आगे। Which hormone causes dilatation of a blood vessel, increase oxygen concentration, glucogenesis. Glucogenesis ये कौन है भाई?
डायलेटेशन ऑफ ब्लड वेसल को डायलेट कर रहा है, okay. Increase oxygen consumption, oxygen consume को भी इंक्रीज कर रहा है। ग्लूकोजिनेसिस, ग्लूकोज को बना बना के आपको दे रहा है। ये बेसिकली चाहता है कि आपको ढेर सारी एनर्जी मिले, इसलिए आपके मसल को ऑक्सीजन प्रोवाइड किया जा रहा है, उनका ब्लड सप्लाई बढ़ा दिया, ग्लूकोज बनाना शुरू कर दिया इसने। बेसिकली इमरजेंसी में आपकी जान बचाना चाहता है। ये है आपका एड्रेनालिन, ये है आपका एड्रेनालिन। एक बात सही सही बताओ, मैंने देखा यार कुछ बच्चे बड़े परेशान होते हैं कि सर एग्जाम के टाइम पे हमें नींद अगर आ जाएगी तो क्या होगा। तो बेटा मैं तो इसको बिल्कुल भी मानता नहीं हूं। आपका जो एग्जाम है बेटा उसमें, उस एग्जाम के ड्यूरेशन में ये अपने पीक पे होगा, एड्रेनालिन भर भर के बहेगा, ये आपको नींद ही नहीं आने देता। रात भर आप सोए भी नहीं फिर भी ये नींद नहीं आने देगा आपको। ओके, वो अलग माहौल होता है, ऐसा नहीं होता है। तो मैं मतलब उस फिलोसॉफी को नहीं मानता हूं। अगर आप मानते हो तो आपकी चॉइस है, लेकिन बिकॉज ऑफ द एड्रेनालिन नींद नहीं आती है। नींद लेनी है आपने एग्जाम के वक्त, एड्रेनालिन आपको नींद ही नहीं आने देगा। और steroid hormone which regulate glucose metabolism, भाई ग्लूकोज के मेटाबॉलिज्म को रेगुलेट करने वालों को हम ग्लूकोकॉर्टिकॉइड कहते हैं। And one of the main glucocorticoid is, यहां पे पूछा जा रहा है, yes, one of the main glucocorticoid is cortisol, it is called as cortisol. सही है बेटा, okay, very good. Transfer of an ovum, ovum की बात हो रही है मतलब गमेट की बात हो रही है। Collected from a donor into the fallopian tube of another female, it is called as ovum transfer किया मतलब गमेट ट्रांसफर किया मतलब gamete intra fallopian tube transfer gift. सही है बेटा, इस तरीके से देखो, be careful about the approach, है ना, be careful about the approach. सही है, बढ़ते आगे। Natural methods for contra contraception works on the principle of, भाई नेचुरल मेथड जो है दैट इज एक विड्रॉल मेथड है, है ना, कैलेंडर मेथड है, लैक्टेशनल अमेनोरिया है, ये सभी क्या अश्योर करते हैं आपको, ये ट्राई करते हैं, it prevents the fertilizer, fertilizer prevent करने की कोशिश। सही है बेटा, okay. Natural method for contraception works. अभी मैं बताता हूं, अभी दो दिन पहले की बात है, थर्सडे को मेरे पास एक पेशेंट आया, ओके, कहा कि दे हैव अ डाउट कि भाई that she is pregnant, okay, so I thought to go for urine pregnancy test. फिर यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट करके रिपोर्ट पॉजिटिव था। फिर मैंने जो जो उनको झाड़ा है वहां पे, भाई बच्चा जो है चार महीने का है and she is pregnant for the second time. शर्म आनी चाहिए, ओके, मतलब क्या फायदा हुआ यार, पढ़े पढ़े लिखे होने से क्या फायदा हुआ? हाँ? बेबी सिर्फ चार महीने का है, she is pregnant for the second time, okay.
ऐसे उतावले लोग होते हैं, मतलब इस हालत में यूटरस अभी है भी नहीं कि वो सेकंड बेबी को बियर कर सकता है विद इन 4 मंथ। तो ये जो मेथड्स होते हैं बेटा, natural method, it is not advisable, ये आपके जानकारी के लिए दिए हैं, लेकिन इसमें बहुत खतरा है। लैक्टेशनल अमेनोरिया, एनसीईआरटी क्या कहती है, पहले 6 महीने तक आपको प्रोटेक्शन देता है। एक्चुअल में वहां पे 3 मंथ्स होना चाहिए था, एग्जाम में तो आपको 6 महीने ही मारना है, लेकिन मैं ये बता रहा हूं कि नेचुरल मेथड का भरोसा नहीं है, लेस इफेक्टिव मेथड। बढ़ते आगे बेटा, बढ़ते आगे। What does RCH stand for? RCH, what does RCH stand? पूरी दुनिया में इंडिया ऐसा पहला देश था जिन्होंने इस पर्टिकुलर प्रोग्राम को लॉन्च किया, वो था reproductive and child health care programme, that is RCH. सही है बेटा, that is called as RCH. Very good. Grafted ए अच्छा MCQ था। Grafted kidney may be rejected in a patient due to, NCERT की लाइन है बेटा। एक, एक पेशेंट था, उसको हमने किडनी लगा दी, उस किडनी को रिजेक्ट कर दिया उसके बॉडी ने, तो कौन सा रिस्पॉन्स यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल है? It is a cell mediated immune response, cytotoxic cell. अगर आप रोकना चाहते हो ये रिजेक्शन तो आप उस पेशेंट को क्या लगाओगे, ये भी एनसीईआरटी ने दिया है, बताइए जरा। अगर आप ग्राफ्ट रिजेक्शन को रोकना चाहते हो तो उस पेशेंट को आप कौन सा क्या क्या इंजेक्शन लगाओगे, कौन सी कौन सी दवाई दोगे, मुझे बताइए जरा, एनसीईआरटी ने बताया है। तब तक क्वेश्चन नंबर 56 लेते, लेते हैं। In higher vertebrate the immune system can distinguish between self cell and non self. If this property is lost due to genetic abnormality, it attacks the self cell, then it leads to, मतलब भाई बॉडी खुद के ऑर्गन को, खुद के सेल्स को आइडेंटिफाई नहीं कर रही है तो क्या हो, तो आप क्या कहोगे? मतलब आपकी जो मिलिट्री है वो आपके देश में इसलिए है ताकि दुश्मनों से आपको बचाया जा सके, लेकिन मान लो मिलिट्री ने खुद ही खुद के देश पे अगर आक्रमण कर दिया तो क्या होगा? इसे हम कहेंगे auto immune disease. Yes, immunosuppressants, immunosupprate, immunosuppressive medicine हम देते हैं लाइक साइक्लोस्पोरिन, हम स्टेरॉइड्स भी देते हैं पेशेंट को ग्राफ्ट रिजेक्शन को रोकने के लिए। तो इसका आंसर आ गया auto immune disease. The pathogen responsible for causing elephantiasis, मतलब फाइलेरिया हो रहा है, okay, transmitted to a healthy person through, ये बताइए जरा, है ना, ये कौन है भाई पैथोजन रिस्पॉन्स एलिफेंटाइटिस, भाई कौन ट्रांसफर करके दे रहा है? फीमेल एनोफिलस मॉस्किटो, है ना, फीमेल एनो, एनोफिलस मॉस्किटो, सही है बेटा, वेरी गुड। बढ़ते आगे। Nowadays it is possible mutated gene को मुझे डिटेक्ट करना है तो हम यहाँ पे प्रोब हाइब्रिडाइजेशन टेक्निक का यूज करते हैं। प्रोब हाइब्रिडाइज तभी होगा जब नॉर्मल जीन उसको मिलेगा, अगर एबनॉर्मल जीन अगर है तो वो अपीयर नहीं होगा। Mutated gene does not appear on a photographic film. बहुत अच्छे से दिया है बेटा, है ना, आपके पावर नोट्स में भी। So be careful about this बेटा, बहुत अच्छे से दिया है, बी केयरफुल, इसके ऊपर MCQ बनेगा। What is true for molecular diagnosis, ये भी ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज का क्वेश्चन है। Molecular diagnosis that is ELISA जैसे टेक्निक्स का, पीसीआर जैसे टेक्निक का हम यूज करते हैं, क्यों? क्योंकि ये बहुत इनिशियल स्टेज में डिसीज को डिटेक्ट करता है।
सही है बेटा। It can be use in the initial stages of the onset of a disease. बहुत इंपॉर्टेंट मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस, इसके NEET 2021 में इसकी रिगार्डिंग अलग MCQ पूछा था। बी केयरफुल, ये इनिशियल स्टेजेस में डिटेक्ट करता है। दो बार दिया है एनसीईआरटी ने ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज में, और आपके पीसीआर में भी ये बात दी है कि अर्ली स्टेज में, ओके, लेकिन ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज में बहुत अच्छे से दिया है कि इनिशियल स्टेज में डिटेक्ट करता है। Yes, bio research by multinational companies, yes, use of bio research by multinational companies and organisation without proper authorization, इसे हम क्या कहेंगे? जैसे आपके बासमती राइस को अमेरिका ने ले लिया था, कहा कि भाई इसका एरोमा जो है ये हमने डेवलप कराया है, अब आप बासमती राइस को यूज नहीं कर सकते, एक्सपोर्ट नहीं कर सकते, जिसे हम कहते हैं बायोपायरेसी, जिसे हम कहते हैं बायोपायरेसी। सही है बेटा, ओके। मैं आपको स्ट्रांगली एडवाइस करूंगा कि एनसीईआरटी बेस्ड जो भी टेस्ट होगी अलग-अलग उनको ही आप अपीयर करें प्लीज। यहाँ पे कोई स्टंटबाजी आप ना करें बेटा, क्योंकि बहुत क्रूशियल टाइम है। NCERT, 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 okay, so be careful about this. Rosie it a transgenic cow known to produce a type of milk which has all of the following except, except पूछा है बेटा, है ना। प्रोटीन ये जैसे कि वैसे MCQ है, प्रोटीन कंटेंट 2.5, 2.4 बिल्कुल सही है, लैक्ट अल्ब्यूमिन ये भी सही है, more balance diet than the normal milk for baby ये भी सही है, नन ऑफ द अबव है ना, नन। बढ़ते आगे, BT toxin is harmful to insect like, BT toxin is harmful to insect like, BT toxin जो है ध्यान से देखना, ये तीनों ग्रुप के ऊपर काम करता है, लेपिडोप्टेरन, कोलियोप्टेरन, डायप्टेरन, सही है, that is all are correct, that is all are correct, सही है, okay, be careful about this, ये भी एनसीईआरटी की line. Which of the following is not an application of PCR by detection of gene mutation, बिल्कुल सही है, मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस जीन एम्पलीफाई भी करके देता है, प्यूरिफिकेशन ऑफ प्रोटीन, प्रोटीन थोड़ी ना प्यूरिफाई होते हैं पीसीआर से, राइट, तो ये नहीं है, okay, very good, that is one. Okay, 64, which of the following is against the rule of ICBN? ICBN भाई इसमें हमें क्या बताया था, hand written scientific name should be underlined, every species, every species should have the generic name and specific epithet, बिल्कुल सही बात है, बाइनोमियल नोमेनक्लेचर की बात हो रही है, scientific names are in Latin and should be, बिल्कुल सही है, लैटिन में भी हम लिखेंगे इसको, and generic and specific name should be written starting with small letter, नहीं यार ये तो टिपिकल MCQ है, ओके, कैपिटल लेटर से हम इसकी शुरुआत करते हैं, प्रिंटेड अगर है तो इटैलिक में लिखेंगे। What is not true for red algae, what is not true for red algae, lack centriole and flagella, accessory pigment include phycocyanin, phycoerythrin, erythros मतलब रेड, ये भी सही है, they produce अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन ये भी सही है, अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन ये भी सही है। Okay, the store for is floridean, ये भी सही है, floridean, okay, and it is very similar to cellulose, नहीं ये गलत है, it is not similar to cellulose, amylose, सही है बेटा, दैट इज 4, तो ये यहाँ पे गलत हो गया, 4 number. Okay, floridean is red, वैसे तो ये तो यहाँ तक तो सही था, लेकिन सिमिलर टू सेलुलोज ये गलत हो गया। Asexual reproduction by pear shape biflagella, biflagellate की अगर हम बात करें, जूस्पोर की अगर बात करें, बाय फ्लैजिलेटेड जूस्पोर ये हमें कहाँ पे मिलते हैं, ब्राउन अल्जी में दिखाई देते हैं, बाय फ्लैजिलेटेड जूस्पोर, सही है बेटा, okay very good. 67 isogamous condition with non flagellated gamete, gamete non flagellated and non motile है। लगातार 3 साल MCQ बीच में लगातार 3 साल MCQ पूछा गया था जिसका आंसर था स्पाइरोगैरा। पता नहीं एग्जामिनर को इस स्पाइरोगैरा से लेके इतना क्या लगाव है, 3 साल, ओके दैट इज स्पाइरोगैरा, तो ये गलत नहीं होना चाहिए बेटा। ओके, अगर आपको इसको याद रखने में अगर डिफिकल्ट जा रही है तो कुछ ऐसे याद रखना कि बस स्पाइरोगैरा जो स्पाइरल घूमते रहेगा, आगे बढ़ेगा ही नहीं, दैट इज नॉन मोटाइल है। ओके, इस तरीके से या जैसे आपको कोई ट्रिक होगी तो उसका यूज कीजिए आप, ताकि आप उसको अटेम्प्ट कर सको। बढ़ते आगे, Which of the following has unevenly thick cell wall, has a primary wall and secondary wall and is simple living? Primarily mechanical tissue की बात हो रही है और बात हो रही है लिविंग टिश्यू की। ये दोनों फीचर्स मुझे कहां पे दिखाई देते हैं? कोलेनकाइमा में। ओके, स्क्लेरेनकाइमा भी मैकेनिकल टिश्यू है लेकिन वो लिविंग नहीं है। सही है बेटा, तो इसका जवाब आ जाएगा कोलेनकाइमा। सही है, वेरी गुड। बलीफॉर्म सेल, अगेन NEET 2020 का MCQ, ये कहां पे हमें दिखाई देते हैं? लीफ में हमें दिखाई देते हैं। वाटर लॉस को ये कम करने में मदद कर देते हैं। Okay, so they are found on isobilateral leaves and help in minimising the water loss. सही है बेटा, ओके, आइसोबायलेटरल लीव्स में हमें ये दिखाई देते हैं। क्वेश्चन नंबर 70, इसको तो गलत नहीं करना है बेटा, बार बार पूछे जाने वाले MCQ है। The cork cambium, cork and secondary cortex, ये तीनों मिला के क्या आप कहोगे? ये तीनों का अगर आपने मिला दिया तो आपका बन जाएगा पेरिडर्म। सही है, ये जो फेलोजन रहता है, फेलोजन बाहर के साइड में फेलम बनाता है। ओके, इस तरीके से आप याद रखना, phellogen, phellogen generates phellem on the outer side and secondary cortex on the inner side. Okay, यहां पे आपने सबको मिला दिया, दैट इज आएगा periderm. Very good. 71, DNA content 2C है बेटा। Okay, at the end of M phase, what would be DNA content at the end of S phase? भाई 2C अगर है तो सिंथेटिक फेज की बात हो रही है, दैट इज एस फेज की बात हो रही है। एस फेज को हम कहते हैं सिंथेटिक फेज, तो किसका सिंथेसिस? डीएनए का सिंथेसिस। तो डीएनए का सिंथेसिस होगा एस फेज में और 2C का डबल बन जाएगा, दैट इज 4C, that is 4C। सही है, तो 4C बन जाएगा आपका।
Very good. Question number 72, during gamete formation the enzyme recombinase participates in. Recombinase कहां पे पार्टिसिपेट करता है? ये आता है आपका पार्टिसिपेट मियोसिस के प्रोफेज में, सही है, दैट इज प्रोफेज 1 में आता है। प्रोफेज 1 के कौन से स्टेप में रिकॉम्बिनेज एंजाइम यहाँ पे अपना एक्शन दिखाएगा, ये बताइए जरा, किसी को पता अगर होगा तो। ओके, इसका बताना जरा, ये तो सही है, that is prophase 1, very good. Which one is correct for the G zero phase? Okay, G one phase है, एस फेज है, जी टू फेज है। ओके, इस तरीके से साइकिल घूम रही है। एक जो सेल है यहाँ पे जी जीरो में एंटर कर जाता है। ओके, कुछ सेल जी जीरो में एंटर कर जाते हैं जहां पे ग्रो नहीं कर पाते हैं, ग्रो नहीं होते हैं, और कुछ सेल ऐसे होते हैं जो ग्रो नहीं होते लेकिन उनकी जब जरूरत पड़ती है तो सेल में फिर से वापस आ जाते हैं। तो both the statement are correct. Quiescent stage है, ये तो करेक्ट ही। ओके, यस बेटा, pachytene is the right answer, very good. Okay, इसका आंसर है all of the above. Amount of DNA and number of chromosome in a G2 phase of a cell would be G1 S G2, मतलब डीएनए का नंबर क्या हो गया है, डबल हो गया है, और G2 फेज में क्रोमोसोम नंबर रिमेन सेम, सही है, ये बिल्कुल सही है, डीएनए नंबर डबल हो जाता है और क्रोमोसोम नंबर सेम रहता है, सही है, क्लियर है, वेरी गुड। मतलब ये पहले ऐसे क्रोमोसोम था भाई, ओके, जी वन में, जी टू में जो क्रोमोसोम बना वो कैसे दिखाई देगा आपको, ऐसे, जिसके बाद दो सिस्टर क्रोमेटिड है, तो क्रोमोसोम एक ही है, यहाँ पे भी एक क्रोमोसोम, यहाँ पे भी एक क्रोमोसोम, इसके पास एक डीएनए है, इसके पास दो डीएनए है, सही है, क्रोमोसोम एक ही है because both the chromatids are attached at the centromere. Minerals known to be required in a large amount for plant growth include, large amount में लगता है हमें ढेर सारा, है ना, ये ऐसे मिनरल्स है जैसे एट फॉस्फेट बनाना है आपको, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट एटीपी बनाना है तो फॉस्फोरस लगेगा, पोटेशियम लगेगा, सल्फर, भाई प्रोटीन्स बनाने में सल्फर ढेर सारा लगेगा, कैल्शियम आपके सेल वॉल में है तो कैल्शियम ढेर सारा लगेगा, तो ये ढेर सारे लगेंगे, ज्यादा क्वांटिटी में लगेंगे, सही है बेटा। ओके, बढ़ते आगे। In which of the following reaction of a glycolysis the molecule of water is removed from the, ये बहुत से बच्चों का मिस हो गया है बेटा, क्यों है ना, तो ये सेकंड लास्ट स्टेप में आएगा, सेकंड लास्ट स्टेप में, that is second last step कौन सी है ग्लाइकोलाइसिस की, टू फॉस्फोग्लिसराइड टू फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट, इसके बाद की लास्ट वाली स्टेप पाइरुवेट का बनना, सही है बेटा, two phosphoglycerate to phosphoenol pyruvate, yes you are right, 3। बढ़ते आगे, यहाँ पे आंसर लिखे बेटा, in which which among the following is immortal, इसके ऊपर MCQ भी पूछा था हमने, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म इमॉर्टल है, ऐसे एनसीईआरटी का कहना है, एनसीईआरटी का कहना है कि भाई इनकी जब ग्रोथ होती है, मतलब जब ये डिवाइड कर जाते हैं उसी को हम कहते हैं कि इन्होंने रिप्रोड्यूस किया और इनकी ग्रोथ भी हुई, और हम कह रहे हैं कि इमॉर्टल है। किसी ने कहा कि इसको तो कोई भी आके खा लेगा, बात हो रही है कि भाई नेचुरल डेथ इनकी होती है क्या नहीं। ओके, किसी ने आके इसको खाया मतलब नेचुरल डेथ नहीं है, दैट इज एक्सीडेंटल डेथ। इतना याद रखो कि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म मरते नहीं है, ऐसे एनसीईआरटी ने कहा है, सही है, दैट इज अमीबा।
वेरी गुड बेटा। When Morgan hybridize yellow bodied with a white eye female, तो भाई यहाँ पे मॉर्गन को nine is to three is to three is to one का रेशो नहीं मिला। आज के न्यूज रिपोर्टिंग में हमने यही बात की थी कि मॉर्गन और मेंडल के बीच में मारपीट का मामला सामने आया है। ओके, तो ये मॉर्गन को nine is to three is to three is to one का रेशो डाइहाइब्रिड क्रॉस में नहीं मिला। क्यों नहीं मिला? Because the genes are located on the same chromosome, link gene थे। That is the answer is 3। Okay, genes are located on the X chromosome, यहाँ पे मिले एक, एक ही क्रोमोसोम के ऊपर दोनों जीन लोकेटेड थे, इसलिए वो सिग्रीगेट नहीं कर पाए। सही है बेटा, वेरी गुड। 79, what is the mode of inheritance of phenylketonuria? ये बहुत इंपॉर्टेंट MCQ है। सिकल सेल की बात करें तो ऑटोसोमल रिसेसिव, फिनाइल कीटोन्यूरिया की बात करें तो ये भी ऑटोसोमल रिसेसिव। हमेशा याद रखना, अगर आपको किसी MCQ का आंसर नहीं पता है तो better you go with autosomal recessive. Maximum diseases autosomal recessive, ये मैं बोल रहा हूं अगर आपको नहीं पता है तो ओके, अगर आप रिस्क लेना चाहते हो तो ऑटोसोमल रिसेसिव के साथ जाइए। Which of the following is not a feature of a Down syndrome का कौन फीचर नहीं है? It is caused by non-disjunction in a autosome. The affected individual has trisomy for 21. The affected individual has a characteristic simian palmar crease. The mental development of affected individual is normal. नहीं भाई, ये मेंटली रिटार्डेड होता है। ओके, ये मेंटली रिटार्डेड होता है। सही है बेटा। ओके, ये नॉन डिसजंक्शन मतलब क्या? नॉन डिसजंक्शन, डिसजंक्शन मतलब क्या भाई? जब क्रोमोसोम जब सेपरेट हो रहे थे एनाफेज में, एनाफेज का डिफेक्ट है, क्रोमोसोम सेपरेट हो रहे थे तो ये बंदा सेपरेट नहीं हुआ, 21 नंबर का वो किसी एक सेल में चला गया। That is called non disjunction. Disjunction होना चाहिए था, सेपरेट होना चाहिए था, जंक्शन ब्रेक होना चाहिए था, लेकिन वो नहीं हुआ। सही है, बढ़ते आगे। In plant breeding the evolution of a evolution, ये बहुत से बच्चों का गलत हुआ बेटा। The evolution in a research field is followed by plant breeding में आपने नया प्लांट बनाया, क्या डायरेक्टली मार्केट में जाके बेच दोगे? नहीं भाई, उसकी पहले टेस्टिंग करनी पड़ेगी, है ना। टेस्टिंग कहाँ पे करोगे? एक्चुअल में जहां पे आप उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को बेचना चाहते हो, तो आपने जो प्लांट डेवलप किया है वो फार्मर अपने खेत में लगाएगा, तो उसी के खेत में पहले टेस्टिंग करवा लो। Okay, testing the material in the farmers field at least for 3 growing season, NCERT के लाइन। सही है बेटा, ओके, बढ़ते आगे। The hike in the production of wheat and rice was due to the development of what? भाई यहाँ पे जो ग्रीन रिवॉल्यूशन हुआ उसमें क्या था, पहले जो ये जो व्हीट था ये बहुत बड़े बड़े रहते थे, हवा आती थी नीचे गिर जाता था। ओके, तो जो व्हीट डेवलप किया गया बोरलॉग के द्वारा, स्वामीनाथन साहब के द्वारा, वो था सेमी डॉर्फ वेराइटी। ओके, इनके हाइट कम कर दी, अभी नीचे नहीं गिरने लगे, ढेर सारा प्रोडक्शन होने लगा, ग्रीन रिवॉल्यूशन हुआ। A broad base pyramid shape age structure is characteristic of a population. ये भाई एक एज का पिरामिड है। ओके, ये रहा प्री रिप्रोडक्टिव एज, मतलब 14 साल तक इस तरीके से। ये रहा रिप्रोडक्टिव एज का और ये रहा पोस्ट रिप्रोडक्टिव एज, ये रहा पोस्ट रिप्रोडक्टिव एज। तो आपको ब्रॉड दिखाई दे रहा है, क्यों? क्योंकि ये जो रिप्रोडक्टिव एज वाले हैं यहाँ पे बहुत सारे इंडिविजुअल ऐड कर रहे हैं। Okay, so growing rapidly, growing rapidly, सही है बेटा। आज एक बच्चे ने इसकी अच्छे से ट्रिक शेयर की है, मैं वो telegram पे डाल दूंगा। ओके ओके, आप में से किसी ने कमेंट में दिया है तो डाल देंगे अपन, बच्चों को मिल जाएगी ट्रिक, अच्छी बात है। तो ये रहे growing rapidly, very good. Red list content data और इंफॉर्मेशन ऑन, रेड लिस्ट में क्या होता है बेटा? रेड लिस्ट में क्या होता है? रेड लिस्ट आपको क्यों चाहिए? रेड लिस्ट में क्या होता है ये बताइए जरा। हाँ, रेड लिस्ट में होता है किसके नाम? The red list contain data और information on, yes that is threatened species. बढ़ते आगे, which of the following shows a coiled RNA strand and a capsomere? RNA भी है और कैप्सोमियर बाहर के प्रोटीन्स भी है। ये है आपका tobacco mosaic virus, tobacco mosaic virus. In monocot seeds the outer covering of a endosperm separates the embryo by proteinaceous layer, है ना। तो प्रोटीन की बात आएगी तो एल्यूरोप्लास्ट, और प्रोटीन मतलब एल्यूरॉन लेयर, सही है। तो एल्यूरॉन ये वर्ड प्रोटीन से रिलेटेड है बेटा, सही है, दैट इज एल्यूरॉन। एक बार मोनोकॉट का हमने स्ट्रक्चर अच्छे से पढ़ा था, दैट इज एल्यूरॉन लेयर, सही है, very. Who concluded based on his studies on a plant tissue that the presence of cell wall is unique character of a plant cell? Scientist के ऊपर एक MCQ, भाई ये किसने बताया है ना कि cell wall it is a characteristic feature of a plant cell, ये हमें बताया शॉन साहब ने, दैट इज थियोडोर शॉन, सही है, ओके वेरी गुड। बढ़ते आगे, 88, which one of the following element is in plant is not remobilized? ये जो कैल्शियम है ये आपका मोबिलाइज नहीं होता है, this is a non mobile one, okay, this is a non mobile one. All of the following regarding the role of a xanthophyll and carotenoid in the photosynthesis are the correct except, भाई ये एसेसरी पिगमेंट है, बिल्कुल सही बात है। They enable a wider range of wavelength, सही है, ओके, मतलब जो क्लोरोफिल है उसको वाइडर रेंज ऑफ वेवलेंथ का वो एब्जॉर्ब करके दे देता है क्लोरोफिल के पास। They protect the chlorophyll from photooxidation, बहुत इंपॉर्टेंट है। The peak absorption in blue and red region, नहीं भाई ये तो क्लोरोफिल के, इनका यहाँ पे इन दोनों के बीच में, सही है बेटा। एक्सेप्ट पूछा है, एक्सेप्ट पूछा है बेटा, एक्सेप्ट, बी केयरफुल, एक्सेप्ट पूछा है, ओके, सो दैट इज टू, सही है, ओके। क्वेश्चन नंबर 90, at about what percent of the full sunlight does light saturation occur in photosynthesis? Photosynthesis के बारे में एनसीईआरटी कहती है कि सनलाइट से आने वाला 50% ही सनलाइट फोटो एक्टिव रेडिएशन को बिलोंग करता है, पीएआर को, उसमें से भी 10% में ही इनका जो सैचुरेशन है फुल हो जाता है, सही है, मतलब इतने, इतने परसेंट में ये फुल हो जा रहे, सैचुरेट हो जा रहे फोटोसिंथेसिस की एबिलिटी।
बढ़ते आगे। The egg apparatus is made up of what? Egg apparatus किससे बना हुआ होता है, है ना, किससे बना हुआ होता है? दो सिनर्जिस्ट और एक cell at the micropylar end. दो synergist, one egg cell at the micropylar end. ये माइक्रोपाइलर एंड है, यहाँ पे पोलन ट्यूब आएगी और यहाँ पे जाएगी, सही है, सिनर्जिस्ट के पास जाएगी पहले। Okay, very good. The DNA dependent DNA polymerase catalyse the new DNA formation. मैंने आपको बताया है कि डीएनए पॉलीमरेज सुबह पांच बजे उठेगा और तीन बजे तक का काम करेगा। सुबह उठता है पांच बजे, तीन बजे तक काम करता है। Okay, that is five dash to three dash direction. इसी डायरेक्शन में वो नई स्ट्रैंड बनाएगा। किसका यूज करेगा? Three dash to five dash strand का यूज करेगा, लेकिन नई स्ट्रैंड बनेगी five dash to three dash direction में। Be careful. A molecule that can act as genetic material must fulfill all of the following. हाँ, जो मॉलिक्यूल, ये एनसीईआरटी की लाइन है जहां पे एनसीईआरटी आरएनए और डीएनए को कंपेयर कर रही है। एनसीईआरटी कहती है it should be able to generate replica, बिल्कुल सही बात है, डीएनए करता है। It should be chemically and structurally be stable. हाँ, बार बार अगर उसमें म्यूटेशन होगा तो कैसी बात होगी, बात नहीं चलेगी। It should provide the scope for rapid mutation, गलत। It should provide the scope for mutation but that mutation should be slow. यहां पे चाहिए था स्लो, तो ये सेंटेंस सही होता। Okay, it should be able to express in the form of Mendelian character, ये भी सही है। तो ये थर्ड गलत हुआ बेटा, सही है। ओके, 94 साइक्लोस्पोरिन ए यूज, अभी हमने, हमने बात की थी ग्राफ्ट रिजेक्शन के बारे में। Cyclosporin A use as an immunosuppression agent, it is produce from. Cyclosporin A को कौन प्रोड्यूस करता है? ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम प्रोड्यूस करता है। ट्राइकोडर्मा रूट बॉर्न पैथोजन को भी दूर रखता है प्लांट से। तो दो इसके आप इस मतलब इसके यूजेस दिए हैं एनसीईआरटी ने, इस तरीके से देखो आप इसको, सही है, very good. 95 among the following pairs of a microbe which pair has both the microbe that can be used as a biofertilizer. हाँ, मतलब इन दोनों में ऐसे कौन से पेयर है जहां पे दोनों के दोनों बायोफर्टिलाइजर आप यूज कर रहे, कर रहे हो। साइनोबैक्टीरिया आपको ऑर्गेनिक मैटर दे रहा है, बिल्कुल सही बात है। ओके, राइजोबियम नाइट्रोजन, ओके सही है, तो दोनों आ जाएंगे बायोफर्टिलाइजर, सही है बेटा, बायोफर्टिलाइजर की बात हुई। Okay, be careful. Based on the source of organism nutrition or food, they occupy specific phase place in a food chain that is known as what? Simple सा MCQ भाई, trophic level, trophic level, one trophic level, second trophic level, third trophic level, ये है, that is a trophic level. Okay, फूड चेन में जो उसकी पोजीशन है उसको हम कहते हैं this is a trophic level. Okay, be careful. The pyramid of biomass in a sea, sea में क्या होता है भाई, ये छोटे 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 प्लैंकटन हो गए, ओके, इसको खा रही है छोटी छोटी फिशेस, ये छोटी छोटी फिशेस इसको खा रही है, इन छोटी छोटी फिशेस को बड़ी फिश खा रही है। ओके, तो बायोमास की अगर मैं बात करूं तो मुझे सबसे पहले बेस पे तो इनको ही निकालना पड़ेगा, these are the primary producer. तो इनको मास कम है बेटा, छोटे छोटे माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म बहुत छोटे होते हैं, यूनिसेलुलर, तो इनका कम रहेगा वेट, इससे ज्यादा छोटी फिश का ज्यादा रहेगा, बड़ी फिश का उससे भी ज्यादा रहेगा। तो मुझे मिलता है यहाँ पे इन्वर्टेड पिरामिड ऑफ सी की अगर बात करें तो इन्वर्टेड मिलता है, सही है। Okay, if one strand has the nitrogen base, अच्छा एटीसीटीजी, तो आरएनए का बताइए, ऐसे पूछ रहा है, डीएनए का एटीसीटीजी है तो भाई A pairs with U, T pairs with A, C pairs with G, T pairs with A, G pairs with C, that is second, सही है, कॉम्प्लीमेंट्री है, be careful, simple simple. Okay, question number 100, the one aspect which is not silent feature of a genetic code is its being. भाई जेनेटिक कोड का फीचर कौन सा नहीं है, डीजेनरेसी शो करता है, यूनिवर्सल है। आपके बॉडी में जो जेनेटिक कोड एक पर्टिकुलर अमीनो एसिड के लिए कोड कर रहा है, वही बैक्टीरिया भी वही जेनेटिक कोड उसी अमीनो एसिड के लिए कोड कर रहा है, यूनिवर्सल है, स्पेसिफिक भी है। ओके, बट वो एम्बिगुअस नहीं है बेटा, ऐसा नहीं है कि कोई भी अमीनो एसिड मन से लगा दिया, कभी इसको लगा कभी उसको लगा, नहीं, वो उसमें कोई एम्बिग्यूटी नहीं है। सही है बेटा। ओके, तो यहाँ पे अपना जो सेशन है कंप्लीट हो जाता है बेटा, यहाँ पे अपना कंप्लीट सेशन हो रहा है। इसके बाद की नेक्स्ट टेस्ट आपको वेंसडे को रहेगी। ओके, और भी कई सारे आपके लिए सरप्राइजेस आएँगे। ओके, आपको मॉर्फोलॉजी इन फ्लावरिंग प्लांट्स का जो पावर नोट्स है आपको कल मिल जाएगा। और मेरी बात ध्यान से सुनो, यहाँ पे देखो मैंने कहा था जब आपने टेस्ट के लिए अपेयर कर रहे थे तब आपने यहाँ पे जब ईमेल आईडी डाला तब उसका स्क्रीनशॉट लेना था, अब नहीं। अगर वो लिया है, अगर आप हमें वो भेजते हो तो हम आपका स्कोर कार्ड सर्च कर सकते हैं। अगर आपने तब अगर ये स्क्रीनशॉट नहीं लिया है तो अब आपका स्कोर कार्ड रिलीज नहीं किया जा सकता। 2600 बच्चों ने एग्जाम दी है तो उसमें ढूंढना बहुत मुश्किल है, वो नहीं मिल पाता है। ओके, तो जिनके पास जिन्होंने स्क्रीनशॉट नहीं लिया है वो व्हाट्सएप पे कांटेक्ट ना करें, उनका स्कोर कार्ड हम देख ही नहीं सकते, इतना सारा डेटा है वो। सही है बेटा। अगर आपने लिया है, जैसे कि आपको यहाँ पे बताया था कि जब आप टेस्ट दे रहे हो तब उसका स्क्रीनशॉट ले लो, अगर आपने लिया है तो भेजो, आपका इमीडिएटली स्कोर आपको मिल जाएगा। सही है बेटा। चलो, that was all about this session. मस्त पढ़ाई करते रहो बेटा। ओके, और हाँ, हम telegram पे जो स्टॉर्म सीरीज चला रहे हैं उसको भी आपने अपीयर करना है। ओके, बाकी टेस्ट आपकी आएगी धीरे धीरे लेवल और बढ़ाई जाएगी आपकी बेटा। Okay, so that was all about this. You guys are awesome. मस्त पढ़ाई करते रहो, एग्जाम को हमें फोड़ना है। जय हो, जय हो, जय हो। Write in the comment section बेटा, जय हो। ओके, चलो चलो बेटा, then take care, bye bye, मस्त रहो, स्वस्थ रहो, बाय बाय बेटा।